दोस्तों KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री जिनका नाम है पुष्प कमल दहल प्रचंड जी ने क्या कहा है कालापानी विवाद को लेके और भारत नेपाल और चीन के रिश्ते को लेकर इसमें क्या कहा गया इसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको उनका इमेज दिखाना चाहता हूं जिससे आपको और क्लियर होगा। तो ये है, कह सकते हैं कि नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं जिनका नाम है पुष्प कमल दहल प्रचंड जी। ये नेपाल के पूर्व प्रधान, इन्होंने कल अपने कह सकते हैं इस तरह से विचार रखा है कि जो भारत और कह सकते हैं कि नेपाल के बीच में दूरियां बनी हुई हैं विवादों को लेकर, उस पर भी इन्होंने काला पानी को लेकर भी इस तरह से अपने बयान दिया है और भारत और नेपाल और चीन का जो रिश्ता है उसके ऊपर भी इन्होंने बयान दिया है। तो मैं आपको उनको दिखाना भी चाहता हूँ कि कहाँ पर ये ऐसा इन्होंने क्या कहा, इसके बारे में सबसे पहले मैं आपको दिखा दूंगा तो जिससे आपको और क्लियर हो जाएगा कि क्या कहने वाला हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा भी है कि नेपाल में होगा इस बार कह सकते हैं कि साझा युद्ध अभ्यास। अभी तो हम उसके बारे में बात करेंगे कि जो सूर्य किरण भारत और नेपाल के जो सैन्य अभ्यास है वो होता है, ये प्रतिवर्ष कह सकते हैं कि होता है और एक एक साल में कभी कभी दो बार भी इस तरह से हो जाता है, लेकिन एक बार नेपाल में होता है, एक बार भारत में इसका आयोजन किया जाता है। यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले वो दिखाना चाहता हूँ कि इन्होंने काला पानी और भारत नेपाल चीन के रिश्ते को लेकर क्या कहा है। तो यहाँ पे देख सकते हुए दिया गया है कि भारत नेपाल और चीन में त्रिपक्षीय साझेदारी होनी चाहिए। इसका मतलब क्या हो गया कि भारत को या कह सकते हैं कि नेपाल को भारत और चीन दोनों के साथ इस तरह से मेल करके एक साथ चलना चाहिए, दोनों के साथ दोनों देशों को एक साथ लेके। जैसे ये भी नहीं समझ, देखिए हुआ ये था कि चीन के बीजिंग से यहाँ पे देखिए लिखा भी है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जिससे और क्लियर होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं लिखा भी है कि नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड के बीजिंग द्वारा दिए गए। बीजिंग से एक ऐसा इस तरह से आया था कि जो भारत और चीन कह सकते हैं कि अपना एक साझेदारी बनाने चाह जा रहे हैं, जिसमें नेपाल को उसमें शामिल नहीं करें, जबकि नेपाल जो है भारत और चीन के बीच में पड़ता है। तो अगर इसको हम साझेदारी या नहीं बनाते हैं तो कहीं ना कहीं वो भारत के लिए भी घाटा है और चीन देश के लिए भी घाटा है। तो इसीलिए ये कह सकते हैं कि पूर्व प्रधानमंत्री जी का बयान आया है कि हम नेपाल को पीछे नहीं छोड़ सकते या नेपाल को हम कह सकते कि चीन से अलग नहीं कर सकते या भारत से अलग नहीं कर सकते। जब भी हम आगे कोई भी साझेदारी करेंगे तो उसमें नेपाल को होना चाहिए। वही कि उन्होंने कहा कि जो समझौता हो रहा है नेपाल भारत और चीन के साथ त्रिपक्षीय साझेदारी होनी चाहिए, जिससे तीनों देशों को फ़ायदा हो, चाहे वो भारत हो, नेपाल हो या चीन हो। इसी के लिए उन्होंने कहा। तो यहाँ पे देख सकते हैं उन्होंने ये भी कहा है कि जो नेपाल है वो एक संप्रभु देश है। संप्रभु देश का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा देश जिसके कह सकते हैं कि जो वहाँ की सरकार हो उसको कह सकते हैं कि बाहरी और आंतरिक कह सकते हैं दोनों फैसला लेने का अधिकार हो। कि जैसे कोई बाहरी कोई आक्रमण कर दे या अंदर ही कोई ऐसे सरकार में जैसे होता नहीं कि कोई धरना प्रदर्शन हो रहा है तो किसी तीसरे देश से आपको पूछने की ज़रूरत ना हो या दूसरे देश से आपको पूछने की ज़रूरत, आदेश लेने की ज़रूरत नहीं हो, तो ऐसे ही कह सकते हैं कि संप्रभु कहा जाता है। तो उन्होंने यहाँ पे भी कहा है, कह सकते हैं दिया गया है कि नेपाल एक संप्रभु देश है, इसके त्रिपक्षीय साझेदारी में नेपाल का समान दर्जा होगा, चाहे वो भारत के साथ व्यापार करे या वो चीन के साथ करे। तो इसमें न कह सकते हैं कि न तो चीन आगे बढ़ सकता है नेपाल को छोड़ के और न ही भारत कह सकते हैं। और यहाँ पे ये भी देखिए दिया गया है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पे दिया गया है कि प्रचंड ने यह भी कहा कि भारत और नेपाल के बीच सीमा विवाद को हल कूटनीति की वार्ता के माध्यम से ही हल किया जाए, क्योंकि युद्ध तो कह सकते किसी भी देश का हल तो होता नहीं है। तो हमें कोई भी कह सकते हैं कि जो समझौता करना या जो विवाद हो रहा है, जो भी हमको सुलझाना है, वो हम कह सकते हैं कि जो बैठ के होती है, बैठक करके ही हम उसे सुलझा सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने कह सकते हैं कि नेपाल सरकार से ये भी मांग किया है कि नेपाल सरकार अगर वो काला पानी और जो लिपुलेख या जो भी कह सकते हैं कि सीमा विवाद भारत के साथ चल रहा है, उसके जो ऐतिहासिक दस्तावेज है उसको पेश करे, वहाँ पर भारत सरकार को दे, जिससे वो सिद्ध हो पाएगी काला पानी और जो लिपुलेख है वो नेपाल का। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ लास्ट लाइन में एकदम लिखा भी है कि नेपाल सरकार को काला पानी व लिपू लिम्पी धूरा पे कह सकते हैं कि लिम्पू धूरा पे अपने दावे के समर्थन में ऐतिहासिक दस्तावेज पेश करने चाहिए। इस तरह से नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड जी ने इस तरह से नेपाल सरकार से मांग की है। और जो कह सकते हैं कि चीन और नेपाल और जो भारत के थोड़ा सा दूरियाँ बनी हुई, इसको भी कह सकते हैं कि साझेदारी के माध्यम से बात करके इसको जो मैं कह सकते हैं कि विवाद हुआ है इसको सुलझाया जाएगा, जिससे तीनों देशों को फ़ायदा हो, नेपाल, भारत और चीन को। इसके बाद बात करते हैं कि जो सूर्य किरण कह सकते हैं कि अभ्यास होने वाला है भारत नेपाल कह सकते हैं इसके बीच में, तो ये कितना इंपॉर्टेंट होगा इसके बारे में बात करने हैं। तो आपकी जो आयोजन हो रहा है इसका नाम है सूर्य किरण चौदह, समझिएगा सूर्य किरण फोर्टीन इसका नाम है, क्योंकि ये चौदहवां आपकी सेशन है। ये इसके पहले तेरह नंबर का कह सकते हैं कि भारत के जो उत्तराखंड राज्य है वहाँ पर किया गया था, पिथौरागढ़ जो जिला है वहाँ पर किया गया था। लेकिन अब की बार जो चौदह नंबर का ये है नेपाल देश में होगा। किस जिले में होगा तो रूपदेही जो जिला है नेपाल के वहाँ पर इसका आयोजन किया जाएगा। और तीन दिसंबर से शुरू, जैसे आज आपका एक दिसंबर हो गया है, तीन दिसंबर से लेकर सोलह दिसंबर तक होगा ये चौदह दिवसीय सैन्य अभ्यास होगा। इसमें तीन सौ, मैं आपको बताना चाहता हूँ, तीन सौ भारतीय सेना इसमें, भारतीय सैनिक इसमें शामिल होंगे और तीन सौ कह सकते हैं कि नेपाली सैनिक इसमें शामिल होंगे। ये कह सकते हैं कि दो हज़ार ग्यारह से मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि दो हज़ार ग्यारह से लगातार ये कराया जाता है और अब तक ये अब की बार जो है ये चौदहवें नंबर का होगा। इसी तरह से आगे बढ़ता रहेगा और दो दोनों देशों की जो भी कह सकते हैं कि विवाद उसको सुलझाया जाएगा और इससे कहीं ना कहीं नेपाल और भारत और चीन तीनों देशों का कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि जो जो संबंध है और मजबूत होगा। इसी प्रकार से जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।